नमस्कार, आप देख रहे हैं janmat ki pukar. सनसनीखेज अपहरण सह हत्या के मामले में शामिल हताश अपराधी को अपराध शाखा ने गिरफ्तार किया।
एक बड़ी सफलता में क्राइम ब्रांच की डब्ल्यू आर टू टीम ने एक हताश भगोड़े अपराधी रोहित को पकड़ लिया है, जो शहर को झकझोर देने वाले सनसनीखेज अपहरण-सह-हत्या के मामले का मुख्य आरोपी था। Delhi के पीएस शाहबाद डेयरी में एफआईआर संख्या दर्ज की गई थी, जिसमें जघन्य अपराध ने पूरे समुदाय को सदमे की स्थिति में छोड़ दिया था। बी ब्लॉक शाहबाद डेयरी का रहने वाला 20 वर्षीय रोहित पिछले एक साल से भगोड़ा था और भगोड़ा घोषित होने के बावजूद पकड़े जाने से बच रहा था। हालांकि क्राइम ब्रांच के अथक प्रयास आखिरकार रंग लाए और वे वांछित अपराधी को पकड़ने में कामयाब रहे। यह अपराध वर्ष 2022 का है, जब रोहित ने अपने मामा और कई अन्य साथियों के साथ मिलकर Delhi के रोहिणी के रहने वाले संदीप उर्फ पाजी की बेरहमी से हत्या कर दी थी, जबकि अन्य दोषियों को पहले ही पकड़ लिया गया था। रोहित कानून के चंगुल से बचने में कामयाब रहा था, जिससे police को उसे न्याय दिलाने के लिए काफी देर तक पीछा करना पड़ा। एचसी अश्विनी द्वारा प्राप्त हुए एक गुप्त सूचना पर कार्रवाई करते हुए अपराध शाखा ने उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ के इलाके में तकनीकी निगरानी शुरू की, जहां रोहित के छिपे होने का संदेह था। इस विशेष निगरानी ने अंततः टीम को आरोपी के सटीक स्थान का पता लगाने में मदद की। इंस्पेक्टर पवन सिंह के कुशल नेतृत्व में SI Anuj, SI Ravinder Singh, SI Vishal, SI Ravinder, ASI Mohan Bisht, HC Ravinder, HC Ashwani, HC Pawan और कांस्टेबल रोहित सहित एक समर्पित टीम ने ऑपरेशन चलाया। उनकी मेहनत और लगन तब रंग लाई जब उन्होंने रोहित को सफलतापूर्वक ट्रैप किया और अलीगढ़ के इलाके से गिरफ्तार कर लिया। पूछताछ के दौरान रोहित के आपराधिक अतीत को चौंकाने वाली जानकारी सामने आई। उसने 2016 के एक अन्य हत्या के मामले में अपनी संलिप्तता का खुलासा किया, जहां उसके मामा ने सचिन राठी नामक व्यक्ति की हत्या कर दी थी। इस घटना के कारण पीएस शाहबाद डेयरी Delhi में एफआईआर दर्ज की गई। संदीप उर्फ पाजी की हत्या के पीछे का मकसद दो पक्षों के बीच लंबे समय से चली आ रही दुश्मनी थी, जिसे शाहबाद डेयरी के एक किन्नर के साथ संदीप के जुड़ाव ने और बढ़ा दिया था। 2022 में सामने आई भीषण घटना में रोहित और उसके मामाओं ने संदीप उर्फ पाजी पर लाठी डंडों से हमला किया, जिससे वह बेहोश हो गए थे।
आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।